पिछले एपिसोड में आपने देखा कि आश और लाइसेंडरा दोनों के पास आखरी पोकीमोन बचेवे होते हैं लाइसेंडरा के पास था मेगा गेंगर वही पर आश के पास था मेगा म्यूटू एक्स लाश में दोनों ही पोकीमोन अपने स्ट्रोंगेस अटाक का यूज करते हैं मेगा म्यूटू एक्स करता है जैंट साइस्ट्राइक का दूसरे तरफ मेगा गेंगार यूज करता है जैन शेड़ो बॉल अटक का दोनों अटक टकरा जाते हैं और यहाँ पर गेंगार हार जाता है जिससे आश लाइसेंटरा को डिफेट कर देता है इसके बाद आश और उसके फ्रेंड्स अगले गेट पर जाते हैं जहाँ पर काफी बड़े बड़े विंग्स थे और दो काफी स्टॉंग पोकिमोंस को फाइट करते वे दिखाया जा रहा था अब आगे मिस्टी और सरीना को लग रहा होता है कि एक फ्लाइंग टाइप चैंपियन ट्रेहर होने वाला है वही पर दूसरे तरफ ब्रॉक बोलता है कि मुझे तो कोई और टाइपिंग लग रही है बट मैं अभी भी कन्फरम नहीं हूँ एश और इसके फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और काफी तेज हवाई चल रही होती है एश और उसके फ्रेंट्स नोटिस करते हैं कि बैल फिल्ड एक उपन बैल फिल्ड थी यानि कि उपर कोई सीलिंग नहीं थी इससे हिंट मिल रहा था है कि एक फ्लाइंग टाइप बैल होने वाली है तब ही चांपिन ट्रेयर उपर आ जाता है और बोलता है एश कैसे हो एश बोलता है मैं ठीकू बट तुम्हें मेरे बारे में कैसे पता वो चैंपिन ट्रेयर बोलता है कि मैंने तुम्हारे बारे में काफी सुना है और जहां तक मैंने सुना है तुम्हें काफी ज़ला स्ट्रॉंग पोकिमों ट्रेयर हो obviously अगर तुम यहां तक आये हो तो strong हो गई बट मैं बता दू कि तुम इससे आगे नहीं जा पाओगे क्योंकि हम मैं आचुका हूँ मैं एक dragon type Pokemon टेयर हूँ और मेरा नाम है Drago Ash बोलता है मैं भी तुम्हें defeat करने आया हूँ और करके जाओंगा भी बैडल में आते हैं Mewtwo weak लग रहा था क्योंकि वो पिछली बैडल में काफी सारे Pokemon को हरा कर आया था Drago बोलता है वाउ तुम भी एक legendary Pokemon का use कर रहे हो बट यह देखने में इतना weak क्यों लग रहा है Ash बोलता है कि इसने पिछली light 4 के 4 Pokemon को अकेले defeat किया है बट वो dodge नहीं कर पाता जिसके चलते हैं उसके उपर Ice Beam लग जाती है और उसको सूपर effective damage परता है साथ में वो जम भी जाता है यानि कि अब वो move नहीं कर सकता था Ash बोलता है Mewtwo यहीं मौका है Hyper Beam attack का use करो Mewtwo Hyper Beam attack का use कर देता है जिसे रेजी ड्रागो बर्फ के बहार तो आ जाता है बट उसको और भी damage पर जाता है यानि कि बैल के स्टार्ट में ही Mewtwo ने लिग ले ली थी इसके बाद रेजी ड्रागो यूज करता है Dragon Claw attack का वहीं पर इसके काउंटर में आज अपने Mewtwo को Eyes Punch attack यूज करने बोलता है दोनों यह attack टकरा जाते हैं बट क्योंकि Eyes टाइप रेजी ड्रागो के उपर सुपर इफेक्टिव थी इसलिए Eyes Punch Dragon Claw को ओवर पावर कर देता है और रेजी ड्रागो को damage परता है इसके बाद आज बोलता है Mewtwo, Rookomad, Blizzard attack का use करो Mewtwo बिल्कुल ऐसे करता है और उपर से बर्फ की बारिश होनी लगती है जो कि रेजी ड्रागो के उपर गिरती है जिन में से कुछ बर्फ को रेजी ड्रागो डॉज कर लेता है सहीना बोलते है कि आज की strategy तो पहले सी अच्छी थी बट वो tapping के बारे में उतना नहीं सोचता था पर अब वो tap effectiveness पे भी ध्यान देने लगा है वो उनी move का use करता है जो कि opponent पे super effective है ड्रागो बोलता है रेजी ड्रागो earthquake attack का use करो रेजी ड्रागो बिल्कुल ऐसी करता है पर म्यूटू उपर उटकर इस attack को dodge कर लेता है उस पे कोई भी फर्क नहीं परता और म्यूटू यूज करता ice punch attack का जिससे रेजी ड्रागो पीछे ball पर जाकर टकरा जाता है और वो हार जाता है यानि कि म्यूटू ने रेजी ड्रागो को पुरी तरह से dominate कर दिया था ड्रागो पुरी तरह से shock रह जाता है क्योंकि एक weak लग रहे है म्यूटू को रेजी ड्रागो कोई भी damage नहीं दे पाया और म्यूटू ने easily ये battle जीत ली वो काफी disappointed होता है बट अपने रेजी ड्रागो को pokeball के अंदर वापस लेता है वो बोलता है कि रेजी ड्रागो मैंने सोचा नहीं था कि तुम इतना गंदा perform करने वाले हो बट मेरे बागी pokemon सब देख लेंगे ड्रागो बोलता है कि आश मानना पड़ेगा तुमारे म्यूटू में काफी अची fighting spirit है इतना weak होने के बाद गी वो battle करता है और पुरे तरह से dominate करके मेरे रेजी ड्रागो को defeat कर देता है बट मेरे बागी pokemon से ऐसे नहीं होने वाले है अब म्यूटू को हारने के लिए तयार रहना चाहिए ड्रागो अपना second pokemon निकालता है और बोलता है लाटियाज जाओ यानि कि ड्रागो का second pokemon भी एक legendary pokemon था डेफिनेटल ये battle tough होने वाली थी बट आज मूलता है म्यूटू हम ये battle भी जीतने वाले हैं अब आज अपने म्यूटू को ice beam के साथ start करने बोलता है रागो बोलता है लाटियाज तुम भी ice beam attack का use करो दोने ये attack टकरा जाते हैं और किसी भी pokemon को damage नहीं पड़ता इसके बाद आज का म्यूटू blizzard attack का use करता है इसके counter में लाटियाज यूज करता है लस्टर पर्च का लस्टर पर्च के चलते लाटियाज से सामने एक shield बन जाती है जिसके चलते वो सारे के सारे blizzard को dodge कर लेता है और लस्टर पर्च डारेक्ली म्यूटू के उपर लगता है जिससे म्यूटू को काफ़ी ज़दा damage परता है आज मूलता है म्यूटू क्या तुम आगे लट सकते हो म्यूटू वापस खड़ा हो जाता है यानि कि वो battle में continue कर सकता था इसके बाद आज अपने म्यूटू को ice punch attack यूज करने बोलता है इसके counter में latias यूज करता है thunder wave attack का ice punch latias के उपर लग जाता है और इसको काफ़ी ज़दा damage परता है क्योंकि एक super effective attack था वहीं पर दूसरे तरफ thunder wave भी म्यूटू के उपर लग जाता है जिससे म्यूटू paralyze हो जाता है अब ड्रागो अपने latias को dragon type का सबसे strong attack यानि कि ड्राग को meteor यूज करने बोलता है जिससे आस्मान से काफ़ी सारे meteor गिरते है आज बोलता है म्यूटू protect attack का यूज करके इन सबको dodge कर लो म्यूटू बिल्कुल ऐसे करता है बट वो किसी reason के चलते प्रोटेक्ट attack का यूज नहीं कर पाता है और उसके ओपर एके करके काफ़ी सारे meteor गिर जाते है जिससे म्यूटू को काफ़ी ज़दा damage परता है और वो meteor के निचे दबा हुआ था सहीना बोलते की पैरलाइस होने के चलते म्यूटू protect attack का यूज नहीं कर पाया जिसके चलते उसके पर काफ़ी सारे meteor गिर गए ब्रोग बोलते है कि ये ड्रागो की outstanding strategy थी क्योंकि उसको पता था कि पैरलाइस होने के बाद म्यूटू move नहीं कर पाएगा इसलिए उसने लाटियास को सबसे strong attack यूज करने बोला dragon type का जिससे म्यूटू को सबसे ज़ादा damage पर सके और बिल्कुल ऐसा होता ही है म्यूटू म्यूटू और के दिचे धब गया था वो निकल नहीं पा रहा था आश बोलता है म्यूटू क्या तुम ठीक हो बट म्यूटू कुछ भी अंसर नहीं करता ड्रागो बोलता है कि मैंने बोला था कि मैं all out जाने वाला हूँ मैं बिल्कुल भी तुमारे पोकिमोंस के बारे में नहीं सोचने वाला मैं तुमारे टीम को पुरी तरा से डिस्ट्रॉइ कर दूँगा अब तुमारा म्यूटू कहां पर गया आश बोलता है म्यूटू बहार आओ पर म्यूटू दुबारा अंसर नहीं देता है ड्रागो बोलता है कि लगता है तुमारे म्यूटू में सीफर सिफ इतना ही दम था तब ही सारे म्यूटू और अजानक से तूट जाते हैं और उस म्यूटू और के कुछ पार लाटियास के ओपर लगते हैं सभी लोग ये देकर शौक रह जाते हैं और म्यूटू बाहर आ जाता है आश खुश हो जाता है म्यूटू ने मेगा पंच का यूज करके सारी मीटियों तोड दिया थे और इसी के चलते वो बाहर आ गया था ड्रागो बोलता है क्या तुमारे म्यूटू अभी भी फाइट कर सकता है चलो ठीक है हम इसको अब defeat करके रहेंगे Latias Luster Purge का use करो वही पर आज अपने Mewtwo को size strike use करने बोलता है जब तक Mewtwo size strike create कर रहा था तब तक Latias का Luster Purge उसके उपर लग जाता है जिससे Mewtwo को damage परता है पर last moment पर Mewtwo size strike का भी use कर देता है जो कि directly Latias के उपर लगता है इससे दोनों ही Pokemon को damage पर जाता है आज बोलता है Mewtwo time waste मत करो और confusion attack का use करो Mewtwo बिल्कुल ऐसे करता है और ये directly Latias के उपर लगता है जिससे Latias confused हो जाता है अब Brago अपने Latias को psychic attack use करने बोलता है वहीं पर आश अपने Mewtwo को Blizzard attack use करने बोलता है दोने ही Pokemon अपने अपने move को use कर देते हैं बर सप्राइजिंगली Latias psychic attack का use नहीं कर पाता क्योंकि वो confused हो चुगा था और वो खुद के उपर attack कर लेता है जिससे Latias को damage परता है आश अपने Mewtwo के performance को लेकर काफी खुश होता है